नमस्कार दोस्तों, Maharishi Agastya चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग जिस वीडियो के बारे में बात करेंगे वो हम लोग बात करेंगे कि आने वाला अभी श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर भूल कर भी क्या नहीं करे। वो अगर आप करते हैं तो इसकी वजह से आप लोगों पर टूट पड़ेगा दुखों का पहाड़। तो आप लोगों को बहुत ही सतर्क रहने की ज़रूरत है, कोई भी ऐसा मिस्टेक नहीं करें जिससे कि आपको ये परेशानी हो सकती है। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि कृष्ण जन्माष्टमी है कब, और ये जानने से पहले मैं आप लोगों से अपील करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा कि आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन ऑन कर लीजिए, तभी आपके पास जब भी मेरा कोई नया वीडियो अगर अपलोड होगा तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल पाएगा और आप लोग भी करंट टाइम से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होती हैं, जो भी धर्मशास्त्र के अनुसार ज़रूरी है और कुछ-कुछ इम्पोर्टेंट टोटका आपको मिलता रहेगा, जानते रहेंगे, जिससे आपके जीवन में काफ़ी सुधार आएगा। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कृष्ण जन्माष्टमी के बारे में। आप सभी को मालूम है कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व जो है वो बहुत शुभ माना जाता है और हिंदू धर्म में इस दिन का विशेष महत्व है। जन्माष्टमी भगवान कृष्ण के जन्मोत्सव के उपलक्ष्य में हर साल धूमधाम से मनाया जाता है और वैदिक पंचांग के अनुसार कृष्ण जन्माष्टमी भाद्रपद, भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाई जाती है। तो आइए इस दिन से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण बातों को जानते हैं। श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर्व का हिंदू धर्म में, जैसा मैंने आपसे बताया कि बहुत महत्व है, तो इसी दिन पर भगवान श्री कृष्ण का अवतरण हुआ था। हमारे धरती पे श्री भगवान कृष्ण का अवतरण हुआ था। तो धार्मिक मान्यता, मान्यताएं के अनुसार इस शुभ अवसर पर भक्तजन व्रत रखते हैं और भावपूर्ण पूजा अर्चना करते हैं और इस दिन बहुत सारे ऐसे चीज़ें भी गलती से आप लोग कर सकते हैं जिसकी वजह से आपको काफ़ी परेशानी हो सकती है। हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल जो जन्माष्टमी मनाया जाएगा वो 26 अगस्त को मनाया जाएगा। तो आप लोगों के बीच में बहुत सारा कंफ्यूजन है, 26 अगस्त को होगा या 27 अगस्त को होगा। तो मैं इसको क्लियर करना चाहता हूँ कि इस साल जन्माष्टमी 26 अगस्त को मनाया जाएगा। भाद्र, जैसा मैंने आपसे ऑलरेडी बता दिया, भाद्रपद माह के कृष्ण जन्म पक्ष की अष्टमी तिथि की शुरुआत 25 अगस्त 2024 दिन रविवार की रात तीन बजकर उनतालीस मिनट पर होगी। वहीं इस तिथि का समापन जो हो रहा है वो 26 अगस्त 2024 दिन सोमवार को रात दो बजकर उन्नीस मिनट पर होगा। तो पंचांग के आधार पर आप जन्माष्टमी 26 अगस्त को मनाएं, ठीक है।
अब हम लोग चलते हैं कि पूजा करने के साथ साथ आप लोगों की जो भी मनोकामना है वो पूर्ण होगा। अगर प्रॉपरली कोई मिस्टेक, कोई गलती अगर आप नहीं करते तो सबसे पहला जो गलती है वो है जो जो इस दिन नहीं करना चाहिए, वो है इस जन्माष्टमी व्रत के दिन किसी भी तरह का कोई भी तामसिक भोजन, जैसे मांस है मांस है, मछली है, अंडे हैं, शराब है, इन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर आप इन चीज़ों का सेवन उस दिन करेंगे तो माना जाता है कि हमसे ब्रह्मांड की शक्ति कम हो जाती है और इस ऐसे शुभ दिन पर किसी भी जीव की हत्या का भागीदारी हम पर आ जाती है। तो आप लोगों को इस पर सतर्क रहना है कि किसी भी तरह का कोई भी तामसिक भोजन, मांस, मछली, अंडे, शराब आदि का सेवन नहीं करेंगे। तो आप लोगों को इस बात का ध्यान रखना है। दूसरा है, इस शुभ अवसर पर महिलाएँ अधिकतर क्या करती हैं कि पूजा करने के लिए सुबह सुबह नहाती हैं, नहा धोकर व्रत रखती हैं और बालों को सूखने के लिए खुला छोड़ देती हैं। तो आप लोगों को ये भी ध्यान देना है कि इस शुभ अवसर पर महिलाओं को अपने बालों को खुला नहीं छोड़ना है। आपके पास अगर हेयर ड्रायर है, अगर ब्लो अगर ब्लोअर है तो हेयर ड्रायर से आप उसको ड्राई कर लीजिए, या तो तौलिए से आप बालों को थोड़ा गीला रह जाता है, थोड़ा आप झटके देकर सुखा सकती हैं। और लेकिन ध्यान रखें कि उस दिन आपको ये खुला नहीं छोड़ना है, बालों को खुला नहीं छोड़ना। आप स्टाइल के नाते भी आप लोग क्या करते हैं कि बालों को क्लिप करके आप खुला छोड़ दें, तो वो ध्यान रखें कि इसको खुला नहीं छोड़ना है। तीसरी गलती जो हर कोई ऐसा करते हैं कि उनको ध्यान ही नहीं होता है कि वो कर रहे हैं, उनको पता भी नहीं होता है। ऐसे शहरों में ये ऐसी गलतियां तो नहीं होती, लेकिन वो गांव देहात में, टीयर टू सिटी में ये गलतियां हो सकती है कि इस शुभ दिन पर भूल कर भी किसी गौ वंश को परेशान नहीं करना है चाहिए, इससे कान्हा जी रुष्ट हो जाते हैं। तो आप लोगों को ध्यान देना है कि चरते हुए गाय को या कहीं अगर गाय या इस इस वंश के जो भी प्राणी हैं उनको आपने धक्का दे दिया, मार दिया, छड़ी से आपने थोड़ा उनको हाँक दिया, ये गलती आपको नहीं करनी है। इस बात का आपको खासा ध्यान रखना है। गाड़ी चलाते समय अगर आपके सामने भी अगर गौ वंश के कोई भी अगर प्रजाति आती है तो आपको ध्यान देना है, आप धीरे से उतर कर उनको आगे बढ़ा दीजिए, उसके बाद आप गाड़ी से जाइए, धक्का कभी मत देना। आप लोग इस बात का ध्यान रखना। चौथी गलती जो हर कोई करता है कि उनको ध्यान नहीं रहता है, वो फैशन में आजकल काले रंग के वस्त्र का चलन है, तो पूजा वाले दिन जिस दिन कृष्ण जन्माष्टमी होगा वो काले कपड़े पहन लेते हैं। तो इस दिन आपको ध्यान रखना है कि काले वस्त्र से आप लोगों को दूरी रखनी है, इसमें आप लोगों को काले रंग का कपड़ा नहीं पहनना है, इस बात का खासा ध्यान रखें। आपका काला टी शर्ट, काला शर्ट, काला पैंट या काली साड़ी, हो सकता है साड़ी काली ना हो लेकिन हो सकता है ब्लाउज़ आपने काला पहना हो, तो आप लोगों को खासा ध्यान रखना है कि इस शुभ अवसर पर किसी भी तरह का कोई अंग वस्त्र, कोई भी वस्त्र काले रंग का नहीं होना चाहिए। इससे आप लोग उस दिन खास करके दूरी ही बनाकर रखें। और लास्ट आपको ध्यान रखना है कि पूजा पाठ करने के दौरान कहीं ऐसा नहीं हो कि पंडित जी ने बोला हो, पुरोहित जी ने बोला हो कि आप जाइए तुलसी तोड़ कर लेके आइए, कृष्ण जन्माष्टमी में हमें पूजा के समय तुलसी पत्ते की जरूरत है। ध्यान रखिए, कृष्ण जन्माष्टमी के दिन तुलसी के पत्ते को तोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि हम मानते हैं, हमारा हिंदू धर्म के हिसाब से ग्रंथ के अनुसार माना जाता है कि तुलसी में बहुत सारे भगवान के का वास होता है। आप उनको उनके घर से, उनके गृह से आप उनको अलग नहीं कर सकते हैं। तो आपको खास ध्यान रखना है कि तुलसी के पत्तों को उस दिन आपको नहीं तोड़ना है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। कृष्ण जन्माष्टमी के दिन भूल कर भी कौन सी पाँच गलतियां नहीं करनी है, इस बात का आप ध्यान रखें। और मैं फिर से आप लोगों से आग्रह करूंगा, अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी आपको मिलता है हमारे इस चैनल पे। आप बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आपको हमारे हर वीडियो, आने वाले वीडियो से संबंधित जो भी नोटिफिकेशन आएगा वो इमीडिएटली आपको समय रहते में ही आएगा। जैसे अभी कृष्ण जन्माष्टमी से संबंधित मैं आपको बातें बता रहा हूँ, तो कृष्ण जन्माष्टमी अभी दो दिन के बाद आने वाला है, तो आपको मैं दो दिन पहले ही सतर्क कर रहा हूँ। ऐसे बहुत सारी जानकारी होंगी जो आपके समय रहते ही मैं आपको सतर्क करता रहूँगा, आप लोगों को अपडेट करता रहूँगा। मैं आपको अभी अगले वीडियो में ये भी बताऊंगा कि कृष्ण जन्माष्टमी की का पूजा पाठ कैसे करना है, उसका क्या विधि है, तो वो सब चीज़ भी आपको हमारे वीडियो पर मिलता रहेगा। तो इन अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक कीजिए, आप इसको दूसरे अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए, अपने रिश्तेदारों में शेयर कीजिए कि कोई वो इस तरह की कोई भी गलती ना करे। आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं कि किस तरह का वीडियो आपको चाहिए। तो आज के लिए इतना ही। Maharishi Agastya चैनल पर आप सभी ने हमारे वीडियो को देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।